नमस्कार दोस्तों, मैं Pranav आप सभी का स्वागत करता हूं अपने क्रिप्टो करेंसी वाले वीडियो में। आज हम analysis करने वाले हैं Cardano एंड MATIC का। सो लास्ट वीक आपके लिए मैं analysis करके गया था, तो एक बार देख लेते हैं कि उसके अंदर में क्या मूवमेंट आई है और अभी हमको उसको किस तरीके का अप्रोच देना चाहिए आने वाले हफ्ते के लिए। वैसे पिछले हफ्ते आ, बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉइन्स के अंदर मूवमेंट आई और I hope जिन्होंने भी फ्यूचर्स में काम किया होगा उन्होंने अच्छा खासा प्रॉफिट उसके अंदर बुक किया होगा। So let's get to the video. Video चालू करने के पहले जैसे आप सभी को पता है that is my analysis, तो मेरे analysis को ध्यान से सुनिएगा। साथ में आप जब बैठ रहे हैं तो पेपर पेन लेके बैठिए so that you can make the notes and कुछ बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपके दिमाग में रहेगी। आप शायद एक बार सुन के भूल सकते हैं, पर अगर आप लिख के रख देंगे उसको तो आप भूल नहीं पाएंगे, ठीक है। So let's get to the video. सबसे पहले मैं आता हूँ और बात करता हूँ Cardano की। ये है कुछ Cardano का चार्ट आपके सामने आ रहा है। This is a daily chart and जब मैं आपके सामने आया था उस टाइम हमने कुछ यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक का पूरा डिस्कशन किया था और उसके बाद मैंने आपसे ये डिस्कशन किया था कि ये जो एक लेवल है 2.3 डॉलर्स के आसपास, इसको अगर आना है तो बिल्कुल आ सकता है, पर Cardano के अंदर में एक ये संभावना पूरी बनी हुई है कि अगर वो यहाँ से खींचना चाहे तो और ऊपर की तरफ में खींच सकता है। अगर MATIC की बात करूँ तो MATIC के अंदर मैंने आपसे कुछ ये डिस्कशन किया था कि एक बार ये ऊपर गया है, I am expecting correction वाली मूवमेंट, जिसके अंदर में एक बार हम नीचे आएंगे फिर ऊपर जाएंगे फिर नीचे आएंगे फिर ऊपर जाएंगे, ऐसा करता हूँ हम काम करेंगे, एक दिन ऊपर एक दिन नीचे। सो अभी दो दिन में, दो तीन दिन के बाद में जो कुछ भी सिनेरियो निकल के आता है उसको मैं समअप करता हूँ और उसके बेसिस पर अपन आगे का analysis करते हुए चलते हैं। सो Cardano के अंदर मैंने आपको ये बोला था कि अभी जो इसने यहाँ पे अपना काम खत्म करके एक बार बाउंस लिया है, इस बाउंस के अंदर में पूरी ये संभावना निकल के आती है कि एक बार जो ये 4.5 टू 5 डॉलर्स के आसपास चले जाए, बराबर है। ये बात मैंने आपसे करी थी और ये भी मैंने आपको बोला था कि ये जो वेव बन रही है ये वेव के अंदर में अच्छा खासा इंपल्स है और ये अच्छे खासा ऊपर जाने के लिए रेडी हो रहा है। सो उसके लिए मैंने आपको एक जोन बताया था शॉर्ट टाइम के अंदर में, that is a one hour chart. मैं आ जाता हूँ और थोड़ी कैंडल्स कम आ जाएगी तो आप यहाँ पे देख लोगे। मैंने आपको ये बोला था कि जब हम इस जगह पे काम कर रहे हैं कि इस जगह तक एक बार ये नीचे टेस्ट करने को आ सकता है अगर आना चाहता है तो, पर इसने क्या किया, आया, बाउंस लिया और ऊपर की तरफ में यहां से निकल गया। तो अब सेटअप क्या रहेगा, सेटअप वही रहेगा। सेटअप के अंदर में कोई भी चेंजेस नहीं है, क्योंकि ये जो Cardano है इसके अंदर में इतनी ताकत है कि आपको ये पूरे नज़ारे four dollars, four point five dollars तक दिखा सकता है और आपकी आंखों के सामने धीरे धीरे, जैसे मैंने बोला ना, ये चलेगा, थोड़ा सा गिर जाएगा नीचे, फिर चलेगा, फिर गिर जाएगा, फिर चलेगा, फिर गिर जाएगा, ऐसा करता हुआ ये आगे की तरफ में चलने वाला है। तो आपको किसी भी तरफ में इधर जल्दी माल बेचने की मतलब ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, आपने किसी भी हालत में यहाँ पे जल्दी माल नहीं बेचना चाहिए। तो ये जो सेटअप अब बनता हुआ जा रहा है ना, ये मुझे multiple supports and multiple resistance देता हुआ जा रहा है।
मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, हम सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, हम सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है सपोर्ट, क्योंकि इसको अपने को पता है सूनर और लेटर ऊपर जाना है। सो जब जाना है तो जितना नीचे आता है सस्ते में मिलता है उतने हम लोग उसको एवरेज आउट करने की कोशिश करेंगे। तो अब जो नेक्स्ट आता है लेवल, जहां से अगर ये अब इस लेवल तक टच करना चाहता है तो उसकी हिंट आपको कहां मिलेगी सर? उसकी हिंट आपको इस लेवल के कटने के बाद मिलेगी। आप बोलोगे सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए, ये बता देता हूं मैं, क्योंकि यहां पे आप देख सकते हैं कंटिन्यू इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस देखा है, बराबर है, मल्टीपल टाइम यहाँ पे अपना रेजिस्टेंस बनाते हुए चल रहा है और ये मैंने आपके लिए लाइन लगा दिया। अब क्या आपको इसमें क्या देखने को मिला? आपको ये देखने को मिला कि इस जगह पे गया, एक बार रेजिस्टेंस मिला, दूसरी बार मिला, पहले आके नीचे आ गया, फिर ऊपर काटा, इसे काटने के बाद भागा नहीं और यहाँ पे साइडवेज हो गया। मतलब अब अगर ये किसी भी हालत में आपको ये दिखता है कि Cardano 2.93 डॉलर्स के ऊपर में नहीं जा पा रहा है, तो सर एक संभावना सबसे ज्यादा ये बन जाएगी कि ये इस लाइन को टच करने के लिए आ जाए, दैट इज अराउंड 2.5 डॉलर्स के आसपास में, जो मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था, वहां तक ये इसको टच करने के लिए आ सकता है, बिल्कुल यानी बिल्कुल आ सकता है, इसके अंदर में मतलब कोई भी डाउट नहीं आएगा। और आपको एक चीज़ पता होगी, लास्ट वीक जब मैं आपके सामने आया था मैंने आपको एक चीज़ बोला था 2.9 डॉलर अगर कट गया तो आपको इसके अंदर में थोड़ी पोजीशंस बनानी है तो आप बना सकते हो, पर एक साथ पूरा पैसा मत डालना, थोड़ा थोड़ा पैसा डालना। क्यों? क्योंकि एक बार निकला है ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर आपको माल पकड़ने के लिए जगह देगा, तो वहां पे आप उसको धीरे धीरे करके अपनी एवरेज प्राइस को थोड़ा सा लोअर डाउन कर सकते हो। सो आपने देखा जिन्होंने इस लेवल को हटने के बाद में बाय किया होगा उनको 3.1 डॉलर तक अच्छी मूवमेंट दिया, आके थोड़ा सा साइडवेज हो गया। फिर अगर यहाँ से निकलता हुआ दिखता है तो ये फिर ऊपर जाएगा 3.2 डॉलर्स के आसपास में, और 3.2 डॉलर्स के आसपास में जाके फिर ये थोड़ा सा इस हफ्ते के अंदर में रुक सकता है अगर यहाँ से ऊपर निकलता है तो। यही स्टेप आपको Cardano में फॉलो करना है और जल्दी एग्जिट आउट करने का सोचना नहीं है। अभी के लिए अगर आप मुझे पूछेंगे शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस क्या हो गया, शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस अपना हो गया 2.5, अभी कितना चल रहा है 2.9, बस ये आपका शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस। अगर इसके नीचे आता है तो फिर सीधा ये 2.3 डॉलर्स के पास में आएगा। अब थोड़ा सा मैं लॉन्गर टाइम की बात कर लेता हूँ, थोड़ा सा अगर मैं पूरे सितंबर सीरीज की बात करूं, सितंबर सीरीज के अंदर में सर मुझे कहीं ना कहीं ये संभावना आ रही है कि एक बार इसके अंदर में ड्रॉप आएगा या ये पूरा साइडवेज जोन में चला जाएगा। मतलब एक तो ये ऐसा ड्रॉप मार देगा प्राइस में सीधा के नीचे इस लेवल तक, नहीं आता है तो यहीं पे क्या करेगा, गया ऊपर, एक दिन नीचे, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, ऐसा करके इस जोन के अंदर में साइडवेज हो सकता है इस महीने के अंदर में। पर मैं इसके अंदर में बड़ा ड्रॉप अभी तक नहीं देख पा रहा हूं टिल फोर्थ ऑफ सितंबर, जब मैं आपसे वीडियो बना रहा हूं, आपके सामने मैं बात कर रहा हूं। तो ये मैंने आपको Cardano के बारे में सारी चीजें बता दी। इसके अलावा मुझे लगता नहीं कि कोई भी आपको टेंशन लेने वाला ऐसा कोई सिनेरियो है, पर मैं जितना समझ पा रहा हूँ इसके अंदर में सर ये जो चाल बनी है बहुत तगड़ी चाल है, ये सर आपको अच्छे खासे टारगेट दे सकता है। और Cardano की अगर मैं आपको ये भी बात कर दूं, ये मैंने जो आपको टारगेट दिया 4.55 डॉलर्स का, ये one of the smallest target है। मेरा टारगेट उससे भी थोड़ा सा बड़ा है, पर पहले अगर ये अचीव होता है तो एक बार हम कैपिटल तो बना ले अपना अच्छा खासा, then again we can think of a next trade. फिर आने वाले टाइम में कैसा करता है आपको फिर मैं स्टेप बाय स्टेप बताता हुआ चलूंगा। The next is Matic. Matic के analysis में आया था, लेकिन मैं आपको बोला था 1.7 डॉलर्स के ऊपर जाना इस हफ्ते मुझे संभावना नहीं लग रही है, यही बात मैं आपके सामने करके गया था। और जब मैं आया था तब सर ये बना हुआ था, ये कैंडल फॉर्मेशन हो चुकी थी, तो मैंने आपको बोला था एक बार, ये मैंने आपको दिख रहा होगा रेड कलर का ब्रश लाइंस बनाया था कि मुझे एक बार ऐसा लग रहा है एक बार नीचे आएगा, बाउंस लेगा, ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, ऐसा करके ही ये एक बार पूरी संभावना निकल के आती है कि one point, uh, one, one dollar के आसपास है, वन पॉइंट जीरो फाइव के आसपास में आने की ये पूरी संभावना है मैटिक की, कि मैटिक बिल्कुल आ सकता है। तो मैटिक के अंदर हमको क्या देखने को मिला कि पहला जो फेज था इन्होंने तो पूरा यहाँ पे बनाया, अब नेक्स्ट फेज के अंदर में जाने की कोशिश कर रहे हैं और अगर करने की कोशिश करते नहीं जा पाते ऊपर बाउंस लेके फिर ये नीचे की तरफ में ड्रॉप लगा सकता है। तो अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक बार अभी मैटिक को एग्जिट आउट नहीं करना चाहता हूँ, या मैं ये जो लाइंस ड्रॉ की इनको मैं हटाना नहीं चाहता हूँ। थोड़ा सा अपन कम टाइम फ्रेम में आ जाते, थोड़ा देख लेते हैं कि शॉर्ट टर्म के अंदर मुझे क्या देखने की संभावना मिल रही है। शॉर्ट टर्म के अंदर में देखने को मिल रहा है, ये देखो यहाँ से ऊपर गए थे, ऊपर आके मैंने आपको बोला था इस लेवल तक आ सकता है, आया प्रॉपर 1.3 डॉलर्स के आसपास आया, यहाँ पे हमने जो सर्कल बनाया आया, अब यहाँ से बाउंस लिया है। अब ये बाउंस ना कम बाउंस है, ये इस हाई के ऊपर जाना चाहिए था, 1.5 के ऊपर जाना चाहिए था, पर ये नहीं गया। तो अब जो है अगर इस हफ्ते आपको ये दिखता है आने वाले टाइम में कि अब ये इसको होल्ड कर रहा है और ऊपर की तरफ में निकलने की कोशिश कर रहा है, तो मैं आपको क्या कर देता हूँ, अगर कोई ट्रेडिंग बेट्स लेना चाहता है तो उनके लिए ये बना देता हूं मैं। As soon as, uh, Matic will try to cross this line, आपको एक बाउंस देखने को मिलेगा और वो बाउंस आपको कहां तक देखने को मिल सकता है, इस लेवल तक 1.5 से लेके, uh, 1.6 के आसपास में, यहां तक कि इसकी पूरी संभावना बन के आती है। अगर निकलता है तो बिल्कुल जा सकता है। और पर एक कंडीशन इसमें है, मैटिक के अंदर में स्पीड में आना चाहिए बाउंस, ऐसा हल्का सा जाके टच करके नीचे आ गया ऐसा नहीं चाहिए, आए होल्ड करे खींचे खींचे तो आपको अच्छा वहां पे मूवमेंट मिलेगा जो एक बार बाउंस लेके जाएगा। पर वही बात है कि ज्यादा बड़ा बाउंस आने वाला है क्या, मुझे सर नहीं लग रहा है ज्यादा बड़ा बाउंस, यानी एकदम एक सीधी कैंडल में खींच दिया 1.7 के ऊपर 1.8 यहां तक। अभी मुझे फिलहाल वो सेटअप नजर नहीं आ रहा है, अभी ऐसा सा लग रहा है कि इसके अंदर में थोड़ी करेक्शन है, पर ये जो यहाँ पे काम कर रहा है इस चक्कर में समझ में आ रहा है कि अगर ये ट्रेंड लाइन को काटता है तो एक बार ये बाउंस ले सकता है और 1.55 के आसपास में, and the next is 1.6 dollars के आसपास में एक बार मैटिक आपको मूवमेंट दे सकता है। थोड़ी सी मैं बड़े टाइम फ्रेम की बात करूं कि और अगर ये इस जगह के अंदर में टाइम पास करता है तो कितना टाइम पास कर सकता है। तो सर अगर ये इस जोन से निकला है ना अभी, तो इस जोन के अंदर में आने वाले एक हफ्ते, डेढ़ हफ्ता, दो हफ्ता और इस जोन के अंदर में ऑरेंज लाइन के अंदर में काम कर सकता है। तो इसमें जल्दी नहीं करना। अगर आपने बॉटम पे उठाया है बहुत अच्छी बात है, नहीं उठाया आपको फिर एक बार मौका मिल सकता है। अगर मौका मिलता हुआ दिखता है you should buy on the dip, क्योंकि मैटिक के अंदर में भी अच्छे खासे टारगेट है। और अगर मैं आपको रिमाइंड करा दूं सर, इसको 4.5 तक तो आना है, वो भी नहीं तो कम से कम इस हाई तक तो इसको आना है। 2.6, 2.5 भी चल रहा है, 1.4, तो आप समझ सकते हो वन डॉलर के आसपास की मूवमेंट, 1.2 डॉलर्स के आसपास का जो स्पाइक है ये कम से कम इसके अंदर में आना तो मिनिमम अभी बाकी है। सो मैटिक भी जो है अच्छा चार्ट बना रहा है, मुझे ऐसे चार्ट्स पसंद आते हैं जो एकदम से ऊपर लेके एक बार लोगों को पूरा नीचे उतार देते हैं और बाद में टाइम पास करते हुए ग्राइंड करते हैं। जब ये ग्राइंड करता है ना तो बहुत लोगों का ध्यान नहीं होता है, और ऐसे ही स्टॉक अक्सर जब ध्यान नहीं होता है तो चुपके से निकल जाते हैं, और जब ये निकलते हैं तो सर धमाका करते हैं। और इसका नज़ारा I think आपने ये वाला देख लिया होगा, ये यहाँ से जो इसने सीधा स्पाइक लगाया, ये ऐसे धमाके बनाए जाते हैं जिसके अंदर में आपको सीधा 41%, 30%, 50% की बड़ी बड़ी कैंडलें आपको देखने को मिल जाती है। सो ये हुआ मेरा इस हफ्ते के लिए मैटिक का analysis. CARDANO के अंदर में क्या हो सकता है? CARDANO के अंदर में यह हो सकता है कि बिना नीचे गिरे धीरे धीरे ऊपर ग्राइंड करते करते खींचता रहे। तो आपको क्या करना है, जिसके पास माल पड़ा है अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऊपर करते हुए चलिएगा। मैटिक के अंदर में क्या हो सकता है, मैटिक के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि टाइम वाइज थोड़ा सा ग्राइंडिंग और बाकी है, करता है एक टाइम वाइज मतलब थोड़ा सा एक स्पाइक बन सकता है 1.5, 1.6 डॉलर के आसपास में। फिर मुझे ऐसा लगता है वहां से एक बार इसको नीचे आना चाहिए या उसी जोन के अंदर में ग्राइंड करना चाहिए। क्यों? क्योंकि मैंने लास्ट वीक आपको बताया था मैटिक के अंदर में करेक्शन जो पेंडिंग है उसके अंदर में चाल जो बन सकती है वैसी बन सकती है कि एक दिन नीचे आए, एक दिन ऊपर, एक दिन नीचे, एक दिन ऊपर। ये करता हुआ अगर इसने पूरा टाइम वापस स्पेंड कर दिया तो आने वाले जब दिसंबर का महीना है, जनवरी का महीना है, उस टाइम पे सर ये आपको तगड़ा मूवमेंट दिखा सकता है, जिसकी मुझे पूरी संभावना लग रही है अभी तक। कुछ भी चेंज होता है तो मैं चेंज हो जाऊंगा, मैं आपको अपने इन्फॉर्म कर दूंगा, तो आप उसके हिसाब से अपने जो डिसीजन ले सकते हैं। पर क्रिप्टो है, सडन डाउन आता है तो मेरे अपडेट आने के पहले आपको एग्जिट आउट करना पड़ेगा। उसके लिए मैंने आपको स्टॉप लॉस सारे बता के गया हूँ, बस उसको फॉलो करना है, उसके अलावा आपको कुछ देखने की जरूरत नहीं है। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक बटन जरूर दबाए, दोस्तों से वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। अभी तक चैनल को देख रहे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाते चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए आप सभी लोग देखते रहिए dedicated investments. हम मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए सर नमस्ते।